जय हिन दोस्तों CISF Constable की वेकेंसी निकली हुई है और ये वेकेंसी आल इंडिया के लोग इसमें अपलाई कर सकते हैं जो वेकेंसी निकली है CISF Constable Center Industries Security Force में वेकेंसी निकली हुई है और इसके फार्म जो भरे जाएंगे ओनलाइन फार्म भरे जाएंगे 21-11-2022 से 20-12-2022 तक फार्म भरे जाएंगे लाश्ट डेट है 20-12 यानि कि एक महिने का टाइम है मेल फीमेल और एक्स अरुस्मेन सभी अपलाई कर सकते हैं और कंप्यूटर बेस्ट इक्जाम होगा और मेडिकल होगा इसमें ओनलाइन फार्म भरे जाएंगे इसके फार्म आप आज से भरना शुरू हो गया है जो भी फार्म भरना चाहें भर सकते हैं स्केल रहेगा पे लेवल तीन मिलेगा 21,700 से 69,100 इसमें सैलरे रहेगी अभी पोस्ट की बात कर लें बैकेंसी जो निकली है भूतपूर सेनिकों के लिए काफी बैकेंसिया है भूतपूर सेनिक भी अपलाई कर सकते हैं टोटल बैकेंसी तो पहले तो बैकेंसी डिटेल बता के लिए 102 वैकेंसी है वासर मैं के लिए 118 वैकेंसी है स्वीपर के लिए 199 वैकेंसी है पेंटर के लिए 1 वैकेंसी है मसं के लिए 12 वैकेंसी है प्लमबर के लिए 4 वैकेंसी है माली के लिए 3 वैकेंसी है वेल्डर के लिए 3 वैकेंसी है टोटल 789 वैकेंसी है 779 इसमें बता को दी गई है और इसके बाद रीजन वाइज भी वेकेंसी डिस्टिबूट की गई है रीजन वाइज वेकेंसी आप देख सकते हैं हर रीजन के लिए अलग-अलग दी है जो जिस रीजन में अपलाई करना चाहे उसी जगह जॉब लोकेशन रहेगा और बता दे कि सबकी अलग क्यों इसमें एक सर्वश्राम की भी अपने ही स्टेट में आप इसमें रीजन भर सकते हैं जो आपके रीजन पर्ता है वे इससे डाल सकते हैं फीमेल के लिए अलग-वेकेंसी डिस्टिबूट की गई है तो सभी ट्रेंड़वाहिसese tiempo के लिए बैकेंसी है और जो भी इंढ apply करना चाहें तो इसमें apply कर सकते हैं और काफी अच्छी vacancy है एक service man के लिए जो vacancy है शबके trade wise अलग लग लग दी है cook के लिए 30 है, cobbler के लिए 1 है, tailor के लिए 3 है, barber के लिए 10 vacancy है Wasserman के लिए 12 है, sweeper के लिए 20 vacancy है, messenger के लिए 1 vacancy टोटल 77 वैकंसी बोदपुर सैनिकों के लिए है और इसकी जो एज रहेगी एज बोदपुर सैनिकों के लिए 3 साल प्लुश डिडेक्शन अप जिल्टरी सर्वेस की एज रहेगी यानि कि 50 साल के एक सर्विस्में इसमें अपलाई कर सकते हैं जो भी X-Service Men apply करेंगे, अगर suitable X-Service Men नहीं मिले, तो इसकी vacancy non-X-Service Men category को दे दी जाएंगी, यानि कि बिना X-Service Men के दूसरे को vacancy दे दी जाएंगी, फीस जो application फीस रहेगी, सोर रुपए रहेगी, लेकिन X-Service Men category को फीस exempted है, कोई फीस नहीं देनी है, तो यह थी जानकारी CISM में बैकेंसी का इस वीडियो में तना ही वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें चैनल सब्सक्राइज जरू करके रखें जिससे की लेटर्स नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें थैंक्यू जैहिद